And welcome to another episode of Media Shiksha. आज हम आगे बात करेंगे मॉडल्स पे ही। अभी तक हमने समझा linear model of communication क्या होता है, तो इसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम चर्चा करेंगे hypodermic needle model theory पर। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक, शेयर या सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से कर दीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आप, आप हमारे सफ़र के हमसफ़र बने रहें और मास communication पर हर तरह की जानकारी पाते रहें। तो शुरू करते हैं। Lights, camera, action. Hypodermic needle model theory ये एक linear communication theory है जिसका जन्म 1930 में हुआ था और इसको जन्म देने वाले एक बहुत ही बड़े media साइंटिस्ट हैं जिनका नाम है हैरोल्ड लासवेल। हैरोल्ड लासवेल ने इस थ्योरी के अंदर ये बताया था कि media एक बहुत ही शक्तिशाली डिवाइस है। इस थ्योरी का नाम Magic bullet theory भी रखा गया है। कहा जाता है कि media एक मैजिक गन की तरह है इस थ्योरी के अंदर, और ये भी बोला जाता है कि media magic bullets fire करती है। तो ये बुलेट्स हुए मैसेजेस, और किस पर फायर करती है? ऑडियंसेस पर या मास ऑडियंसेस पर, और उनको इंफॉर्मेशन ऐसे देती है कि वो उसको जल्दी से एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे बुलेट आपको लगती है तो आपका बॉडी उसको एब्जॉर्ब कर लेती है। अगर हम इसे hypodermic needle model की थ्योरी की तरह बात करें तो hypodermic needle theory तो ये कहती है कि media एक नीडल की तरह है, यानी सुई की तरह, इंजेक्शन वाली सुई। डरिए मत, हम आपको इंजेक्शन नहीं लगाएंगे, सिर्फ इस थ्योरी के बारे में ही बताएंगे। ये इंजेक्शन मैसेज को, जो दवाई है उस इंजेक्शन के अंदर, वो आपके दिमाग के अंदर या आपकी सोच के अंदर डायरेक्टली डालती है। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये हुआ कि media आपके विचारों को अपने हिसाब से बनाती है या मैनिपुलेट करती है। ये बोलना सही होगा कि media से हम लोग बहुत इन्फ्लुएंस्ड होते हैं, इसीलिए Magic bullet theory आज तक भी सही ही खड़ी है अपनी जगह पर। और कहीं ना कहीं हम media की बताई बहुत सारी बातों पर सीधा-सीधा विश्वास कर लेते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि वो जो इन्फॉर्मेशन ला रहे हैं वो सीधा-सीधा ला रहे हैं और हमारे तक सीधा-सीधा ही पहुंचा रहे हैं। मगर ऐसा नहीं होता। वास्तविकता कुछ और है जिसे हम समझेंगे फिल्ट्रेशन मॉडल्स के साथ, जो हम पढ़ेंगे opinion leaders के साथ और ऐसे कई दूसरे मॉडल्स में। लेकिन अभी बात करते हैं Magic bullet theory की।
इसमें आपको ये जानना होगा कि कुछ चीज़ें अगर सही रहें या इसी मॉडल के हिसाब से रहें, तभी ये थ्योरी ज़्यादातर सच प्रूव होती है। यानी कि अगर आपकी सोसाइटी एक जैसी है, एक जैसी का मतलब यहाँ हुआ financially, economically, socially and culturally, अगर लोग ज़्यादातर एक जैसे हैं तब उन पे ये थ्योरी ज़्यादा काम करेगी। अगर आपकी ऑडियंस क्रिटिकल नहीं है या क्वेश्चन नहीं करती, यानी कि अगर वो सवाल नहीं ज़्यादा करती, तब ये थ्योरी बहुत सटीक बैठती है। यानी कि ये ऑडियंस ओबीडियंट है और आप जो भी बताएंगे उसको चुपचाप सही मान लेगी। इसके अंदर media को बहुत ही पावरफुल होना होगा। ये भी एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है और ये होना ज़रूरी है ताकि ये थ्योरी सही सिद्ध हो। पावरफुल यानी media इतना पावरफुल हो कि media को कोई रोक टोक नहीं हो अपने कंटेंट को बनाने में और अपने बनाए कंटेंट को लोगों पर थोपने में। और इसमें ये भी बहुत ज़रूरी है कि media डायरेक्टली लोगों तक पहुँचे और उन पर असर करे। बहुत बार ऐसा भी होता है कि media हम तक डायरेक्टली नहीं पहुंचता है, पहुंचाया जाता है। जैसे कि व्हाट्सएप मैसेजेस पर आप डायरेक्टली कोई वीडियो नहीं देखते हैं, आपको वीडियोस पहुंचाई जाती हैं। उस केस में ये थ्योरी कहीं ना कहीं गलत साबित होती है। लेकिन hypodermic Needle theory ये साफ कहती है कि media एक पावरफुल टूल है जो कि हमको अपने इशारों पर नचाता है। खैर, ये एक थ्योरी है, ज़रूरी नहीं कि ये हमेशा सही बैठे, पर कई सिचुएशंस में सही बैठती भी है। खैर, आज के लिए इतना ही। आपको इस थ्योरी के बारे में और जानकारी चाहिए या ऐसी ही किसी और थ्योरी के बारे में भी जानना चाहते हैं तो हमें हमारे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और आपको हमारा प्रोग्राम कैसा लगा इस पर भी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में Media Shiksha के। तब तक के लिए thank you and bye bye.